Welcome back to the channel और एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल THE ADHYAPAK के प्लेटफॉर्म पर। और एक बार फिर से अखबार में वैकेंसी आई हुई है, जैसा कि आप यहां देख सकते हैं कि झारखंड में छब्बीस हज़ार शिक्षकों की जल्द होगी नियुक्ति। और इस बार शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का भी बयान आया है, तो इस पर हम लोग डिटेल में बात करेंगे, क्या सच में झारखंड में शिक्षकों की नियुक्ति होने वाली है, तो इस पर आइए डिटेल में बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का बयान आया है कि झारखंड में छब्बीस हज़ार शिक्षकों की जल्द होगी नियुक्ति। और इस तरह की नियुक्ति आज डेढ़ से दो साल से हो रही है। यह एक मजाक से कम नहीं है। इसको मैं मजाक इसलिए कहूँगा कि झारखंड में छब्बीस हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति की बात करते हैं, लेकिन सरकार अभी तक यह क्लियर नहीं कर पाई है कि वह छब्बीस हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति किस नियमावली के तहत करेंगे। क्या वह सीधी नियुक्ति करेंगे या फिर जो जेएसएससी के द्वारा मेंस परीक्षा की बात कही गई थी उसके तहत यह बहाली की जाएगी। अभी तक सरकार के तरफ से कोई क्लियरिफिकेशन नहीं हुआ है। इसके बावजूद भी वह कहते हैं कि छब्बीस हज़ार शिक्षकों की जल्द होगी नियुक्ति। अब इस पर आपके ऊपर मैं छोड़ देता हूं कि अब कब तक जल्द नियुक्ति होगी, ये आप सभी को पता होगा। इसी के साथ हम बात करेंगे कि झारखंड में यह भी क्लियर नहीं हो पाया है कि जो बहाली प्रक्रिया शुरू होगी इस पर सीटेट अभ्यर्थी यानी कि सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जो पास कैंडिडेट हैं उनको मौका दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, क्योंकि बार-बार आप सभी का कमेंट आता है सर सीटेट को वैलिड किया गया है या नहीं किया गया है। बिल्कुल अभी तक ऑफिशियली कोई नोटिस या फिर कोई इस तरह की खबर नहीं आई है जिससे कोई भी यह स्पष्ट रूप से आपको बता पाए कि सीटेट झारखंड में वैलिड है या फिर नहीं है। तो बिल्कुल ये चीज़ भी अभी तक क्लियर नहीं है। इसके बावजूद जल्द होगी शिक्षकों की नियुक्ति। अब देखिए कब तक जल्द होती है, कितना जल्दी होती है। जल्द का मतलब तो आप अभी तक समझ ही गए होंगे। और इसी के साथ मैं आपको यह पूरा नहीं पढ़ूंगा, ये पूरा पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है। फिर से वही घिसी पिटी बात जो कि हर बार पेपर में आउट होता है, लेकिन इस बार शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का बयान आया था तो मैंने सोचा कि चलिए आपको मैं एक अपडेट दे दूं, क्योंकि एक वीडियो क्लिप भी वायरल हुआ था, आप लोगों ने देखा ही होगा। उस वीडियो क्लिप में भी बताया गया था कि छब्बीस हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति जल्द होगी और इसी के साथ इकहत्तर हज़ार और शिक्षकों की बहाली भी प्रक्रियाधीन है सरकार के समय, तो ये बात कही गई थी। तो I think कि आपको पूरी बात तो समझ में आ गई होगी कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। बाकी आपको कोई डाउट रह गए होंगे तो ज़रूर कमेंट करेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तो चैनल में नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। So thanks for watching.